नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि भारत में जो सोशल मीडिया है उनका राजनीति पर कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ता जा रहा है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि हर कोई अपनी बात सोशल मीडिया पे लिखता है या फिर कहीं की जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं आजकल तो ट्विटर पर ट्रेंड चला दिए जाते हैं कि हैशटैग हम आज सरकार के खिलाफ ये बात रख रहे हैं, आज हमारी ये बात माननी चाहिए। तो हमने बहुत बार ट्विटर पर या फिर कहीं कि यूट्यूब पर काफ़ी सारी वीडियोस हम देखते हैं, ट्विटर पर ट्रेंड हम देखते हैं, फेसबुक पर हो गया या फिर अलग-अलग जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वहां पर कैसे राजनीति प्रभावित हो रही है भारत की, इन तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपने देखा होगा कि पाषाण युग से, यानी कि जो Stone Age से जो हम स्टार्ट होते हैं, ह्यूमन की जो हिस्ट्री स्टार्ट होती है, मानव युग की जो हिस्ट्री स्टार्ट होती है Stone Age से Metal Age, और आज हम एक ऐसे युग में खड़े हैं जिसको कहा जाता है Digital Age, जहां पर सोशल मीडिया काफी ज्यादा अपनी भूमिका निभाता है। एक तरीके से सोशल मीडिया जो है वो मिरर है रियल वर्ल्ड का, मतलब कि हर इंसान जो रियलिटी में कर रहा है वो अपनी अपडेट सोशल मीडिया पर भी दे देता आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल कि आपने यूट्यूब पर काफी सारे व्लॉग्स भी देखे होंगे, डे टू डे लाइफ अपनी यूट्यूब पर चीजें लिख रहे हैं, मतलब वीडियोस बनाकर अपलोड कर रहे हैं, वहीं ट्विटर पर, वहीं फेसबुक पर, वहीं इंस्टा पर, हर जगह अपनी अपडेट इंफॉर्मेशन रख रहे हैं। तभी कहा गया है कि ये जो सोशल मीडिया है वो एक मिरर है रियल वर्ल्ड का। और एक तरीके से आप देखते हो कि जो Public Opinion होता है किसी भी democracy के अंदर, आप देखिए Public Opinion जो होता है वो एक तरीके से कहा जाता है कि लोकतंत्र की मुद्रा है, करेंसी है वो democracy की, यानी कि Public Opinion के बिना democracy चल ही नहीं सकती। तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हर दिन, दिनों दिन आप देख रहे हैं कि हर व्यक्ति अपनी डे टू डे लाइफ को डिस्कस कर रहा है सोशल मीडिया के ऊपर। इवन अपनी डे टू डे लाइफ के अलावा नेशनल importance, यानी कि देश में क्या चल रहा है, राजनीति में क्या होना चाहिए, वो अपने ओपिनियन वहां पे रख रहे हैं। तो देखिए डिजिटल जो हम कह रहे हैं कि सोशल मीडिया कैसे हर एक इंसान की लाइफ में एक नेसेसरी चीज बन गई है। सोशल मीडिया अब केवल मित्रों तक, यानी कि जो friends हैं, जो रिलेटिव हैं, उनके जुड़ने तक की नहीं रह गया है। पहले होता था कि हम फेसबुक पर फ्रेंड बन जाते हैं या फिर फेसबुक पर अपने जो रिश्तेदार हैं, रिलेटिव हैं, उनको जोड़ लेते हैं। आज वो नहीं रह गया है। आज इसके अलावा राजनीतिक गतिविधि, यानी कि आप देखते हैं कि जो बड़े से बड़े जो पॉलिटिशियन हैं, हर एक पॉलिटिशियन आप देखिए ट्विटर पर आपको मिलेगा, वो अपनी राय वहां पर रखते हैं, लोग अपनी राय उनके नीचे जो कमेंट उन्होंने जो बात रखी है उनके नीचे अपनी राय रख रहे होते हैं। तो यह सब देख रहे हैं तो राजनीतिक गतिविधि और एक राजनीतिक संवाद के निर्माण के माध्यम में रूपांतरित हो गया है डिजिटल, ये जो हम कहेंगे कि सोशल मीडिया। अब बात कर लेते हैं कि सोशल मीडिया का भारतीय राजनीति पर कैसे लाभ होता है। अभी लाभ की बात करेंगे, हानि की भी बात करेंगे कि भाई इफेक्ट मतलब कि नेगेटिव इफेक्ट क्या पड़ते हैं। अभी बेनिफिट की बात कर लेते हैं। देखिए, जनता में जागरूकता का प्रसार, मतलब आज आप देखते हैं कि जितनी भी हमारे सामने गवर्नमेंट पॉलिसीज आती हैं, पहले इतने लोग जागरूक नहीं होते थे, पहले लोगों को इतना पता नहीं होता था, लेकिन आज की डेट में अगर आप बात करें सोशल मीडिया के कारण लोगों को अवेयरनेस होती है, बहुत ज़्यादा वो जानते हैं कि कहाँ पर क्या चीज़ हो रही है, या फिर गवर्नमेंट ने कौन सी पॉलिसी निकाली है, या फिर अगर मैं आपको बहुत एक सिंपल सा एग्जांपल दूं, आपने देखा होगा डिजिटल दुनिया में आप इस बार देख रहे हो कि हर एक चीज़ ऑनलाइन हो गई है। आपके फॉर्म, जब भी आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम का फॉर्म भरते हैं तो आपको पता चल जाता है कि इस फॉर्म की डेट अब आ गई या फिर ये निकलने वाला है, इसका पेपर अब है, सारी चीज़ें आप अप टू डेट रहते हो। लेकिन पुराने टाइम की बात करें तो वो किसी दुकान में जाकर वहां पर इश्तिहार पे देखते थे कि हाँ ये जॉब निकली हुई है, फिर वो फॉर्म फिल किया करते तो उसको काफी टाइम एक प्रोसेस में लगा लग जाता था कि फॉर्म फिल किया, किसी को पता ही नहीं होता था। तो आप देखिए तो कितना ज्यादा इंप्रूवमेंट या फिर कहें कितना ज्यादा ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है आज की डेट में इंफॉर्मेशन का। तो गवर्नमेंट पॉलिसी भी ऐसे ही लोगों तक बहुत आसानी से पहुंच रही है, लोग उन पॉलिसीज को समझ रहे हैं, जान रहे हैं, अपनी राय भी रख रहे हैं। उदाहरण के लिए अगर मैं आप लोगों के सामने बात करता हूं तो कोविड नाइनटीन के टाइम में आपने देखा होगा कैसे चीजों को हैंडल किया जाए, आपको मास्क पहनना चाहिए, आपको इतने गज की दूरी बनाकर रखनी चाहिए, कैसे आप अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं, कैसे आपको मतलब किन मेडिसिन की सहायता लेनी चाहिए कोविड नाइनटीन के दौरान। तो ये जो इंफॉर्मेशन है कितनी जल्दी लोगों तक पहुंच गई थी just because of social media के कारण। ये तो हो गए पॉजिटिव। इसके अलावा आप देखते हैं कि एक गैप जो होता है सोशल मीडिया के कारण वो कम हो गया है। किनका गैप? आज आपने किसी प्रतिनिधि को चुना, आपका प्रतिनिधि है कोई एमपी, एमएलए, आप उनके साथ संवाद कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं। पहले ऐसा नहीं होता था, लेकिन सोशल मीडिया ने वो चीज़ें कम कर दी हैं। सोशल मीडिया के कारण आज लोग अपने प्रतिनिधि से वार्तालाप कर पा रहे हैं, उन तक पहुंच पा रहे हैं, उन तक अपनी बात पहुंचा पा रहे हैं। और सेम बात अगर मैं कहूं, जो पॉलिटिशियन है वो भी जो अपने समर्थक हैं उन तक आसानी से पहुंच पा रहे हैं, वो डेली पोस्ट करते हैं ताकि उनके साथ वो इंगेज रह सकें, और इसके अलावा वो अपनी राय वहां पे रखते रहते हैं। और आम नागरिकों की राजनीतिक प्रक्रिया में भाग लेने की क्षमता में आज की डेट में वृद्धि हो गई है। इसके अलावा भारत के और उसके जो मित्र देश हैं उनके बीच जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए हैं, या फिर कहीं कि पॉजिटिव वे में बात कर रहा हूँ, पॉजिटिव वे में काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए हैं सोशल मीडिया के कारण। अब बाधाओं को कम करना, देखिए सोशल मीडिया जो है मंच जनता राजनेता संवाद का एक रास्ता, निम्न बाध्यकारी, यानी कि इसमें ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगती है। आप आसानी से, आपके पास इंटरनेट है, आप ट्विटर पर गए, आपने किसी को फॉलो किया, या फिर कहीं कि आप यूट्यूबर हैं, आपने कोई वीडियो बना रहे हैं, या फिर आप ब्लॉगर हैं, आप ब्लॉग लिख रहे हैं, आर्टिकल लिख रहे हैं, इतने सारे सोशल मीडिया से, तो आपकी पहुंच हो गई है अपने राजनेता तक।
आप जहां पर कई व्यक्ति राजनीतिक दौड़ में प्रवेश करने की अनुमति देकर राजनीतिक लोकतंत्र को संभावित रूप से गहन किया जा रहा है आज की डेट में। बेहतर विश्लेषण प्रणाली, देखिए ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि एक एनालिटिक सिस्टम है हमारे पास, या फिर कहें कि जो सोशल मीडिया है उसने एक एनालिसिस प्रोवाइड कर दिया है। एनालिसिस बोले तो अगर कहीं पर चुनाव हो रहे हैं तो चुनाव का नतीजे क्या आएंगे, लोगों की राय क्या है, लोग चाहते क्या हैं, लोगों को वहां पर प्रॉब्लम क्या हो रही है, ये एक एनालिसिस बन के आता है आपके सामने। तो एक डेटा एनालिटिक्स जो है प्रत्येक चुनाव अभियान का मूल रणनीति रह गया है। जो मतलब अगर किसी जो पॉलिटिकल पार्टी ने इस डेटा एनालिटिक्स को अच्छे से समझा नहीं तो वो हार जाती है। आज की डेट में ऐसा हो गया, क्योंकि ये लोगों की सोच बताती है, लोगों क्या पसंद करते हैं, क्या ना पसंद करते हैं, उन्हें किस तरीके की च-, पार्टी चाहिए, उनको किन किन की चीज़ों को सामना करना पड़ता है, जो उनकी डेली लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है उनको को कैसे निपटाएं। तो ये सारी अगर चुनाव जो पॉलिटिकल पार्टी है उनको पता होगा तो डेफिनेटली उसके ऊपर वो काम कर पाएंगे। तो बेहतर, बेहतर ढंग से समझने और अपनी नीतियों को उनकी आवश्यकताओं के अनुरूप ढालने में ये मदद करता है एनालिटिक्स, डेटा एनालिटिक्स। अब सोशल मीडिया की पॉजिटिव बातें हो गई, अब बात कर लेते हैं इसका नेगेटिव इफेक्ट क्या पड़ता है। राजनीतिक ध्रुवीकरण ये बहुत ज्यादा हो गया है कि पॉलिटिकल पोलराइजेशन हो गया। पोलराइजेशन बोले कि बंटवारा बहुत हो गया है। आज आप देखते हैं कि किसी इंसान ने आपकी पसंद की पार्टी की बात कर दी, आपके पसंद के राजनेता की बात कर दी, आपके पसंद के किसी करेक्टर या फिर एक्टर या फिर किसी भी मॉडल की आपकी पसंद की बात कर दी, तो आप उससे सहमत हो जाते हैं, आप उसकी प्रशंसा करते हैं, आप उसके साथ मतलब उसी के साथ चल पड़ते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम किसी ने अगर उसके अंदर कमियां भी निकाल दी हैं तो आप उनके ऊपर कैसे आपका बर्ताव होता है आपने देखा भी होगा। या फिर कहें कि लोगों के द्वारा जो बर्ताव किया जाता है, मैं अगर यहाँ पर बीजेपी के बारे में कुछ बोल देता हूं तो मुझे अंधभक्त कहने आ जाएंगे, या फिर अगर मैं कांग्रेस के बारे में कुछ बोलता हूं तो मुझे चाटुकार कहने आ जाएंगे। ऐसे लोग अपने विचार रखना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर श-, राजनीतिक पोलराइजेशन हो गया। यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे हो गया कि या तो इधर या तो इधर, कोई बीच की बात ही नहीं करेगा कि भाई हाँ कुछ चीजें सही भी हो सकती हैं लेकिन कुछ चीजें गलत भी हो सकती हैं। ये चीजें एक्सेप्ट नहीं हो रही हैं, या तो प्यो-, पूरी तरीके से सही होंगी या पूरी तरीके से गलत होंगी। ये पोलराइजेशन हो गया है आज हम जो देख रहे हैं। राजनीतिक अभियान कभी-कभी देश के अंदर आपने देखा होगा कि धार्मिक सामाजिक तनाव तक पैदा कर देते हैं इस सोशल मीडिया के कारण ही। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कैसे राजस्थान के अंदर उदयपुर में ये सब चीजें हो रही हैं, नूपुर शर्मा का जो केस हमारे सामने आया था, तो कैसे सोशल मीडिया के कारण ही जो कन्हैया लाल है उनकी, उनको बहुत बुरे तरीके से मार दिया जाता है। आपने देखा कैसे पोलराइजेशन हो गया। मैं किसी चीज को सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, किसी की चीज को मैं जस्टिफाई करने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया के कारण कैसे पोलराइजेशन, कैसे धार्मिक भावनाएं आहत हो रही हैं, लोगों के बीच सामाजिक तनाव पैदा हो रहा है। सोशल मीडिया ने आपने देखा होगा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाती हैं। नेगेटिव या फिर कहेंगे कि हेट स्पीच होते हैं सोशल मीडिया के कारण, या एक्सट्रीम स्पीच होती हैं। एक्सट्रीम या हेट स्पीच इवन अपनी रीजनल लैंग्वेज में हो रही है, जिनके ऊपर कोई रेगुलेशन नहीं है, प्रोपेगेंडा का प्रसार हो रहा है। देखिए, गूगल ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट के अनुसार जो विभिन्न पार्टीज जो हैं, राजनीतिक पार्टीज हैं, पिछले दो सालों में उन्होंने अपने विज्ञान विज्ञापनों पर, मैं बात कर रहा हूं सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर जो विज्ञापन चलाए गए, उनके ऊपर 800 मिलियन अमेरिकी डॉलर यानी कि 5,900 करोड़ रुपए खर्च कर दिए हैं सिर्फ और सिर्फ ऐड चलाने के ऊपर। इसमें क्या होता है? इसमें होता है माइक्रो टारगेटिंग, मतलब कि ऐसे ऐसे चीज़ों के ऊपर आपको टारगेट किया जाता है। टॉक्सिक, इतनी जहरीली चीज़ें, मतलब कि कहें कि जो लोगों के अंदर वैमन यानी कि एक हेट चीज़ फैलाती है, वो लोगों तक पहुंचाई जाती है बिना ये सोचे कि उसके परिणाम कितने होंगे, कितना भयानक उसका परिणाम होगा। ऐसी माइक्रो टारगेटिंग की जाती है, थोड़े थोड़े मात्रा में जहर दिया जा रहा है लोगों को सोशल मीडिया के कारण। ये इसका नेगेटिव इफेक्ट है। और इसके अलावा अनइक्वल पार्टिसिपेशन हो रहा है। देखिए, सोशल मीडिया जनमत के संबंध में नीति निर्माताओं की धारणाओं को विकृत भी करता है, मतलब कि डिस्टोर्ट भी करते हैं कि भाई सोशल मीडिया पे लोगों ने कहा कि हमें ये चाहिए, लेकिन सबकी बातें वहां नहीं सुनी जा रही हैं, एक समान रूप से वहां पर सबकी बातें नहीं सुनी जा रही हैं। हाँ, बेशक सब लोग हैं वहां पर, लोग अपनी राय रख रहे हैं, लेकिन हर लोग, हर इंसान भी वहां पर नहीं है, हर इंसान की बात भी वहां पर नहीं रखी, सुनी जा रही है। तो एक अनइक्वल पार्टिसिपेशन आ जाता है। राजनीतिक यानी पॉलिटिकल टैक्टिक्स, देखिए जो राजनीतिक जो दल हैं वो सोशल मीडिया की हेल्प से इंफॉर्मेशन लेते हैं वोटर्स की, जो उनके वोटर्स हैं उनको क्या पसंद है क्या ना पसंद है, और उसके बाद वो कैसे उसको मैनिपुलेट कर पाते हैं, कैसे उनको झूठी चीजें दिखा पाते हैं, फेक न्यूज वहां पर आ जाती हैं। इनको कहते हैं स्विंग वोटर। स्विंग वोटर वो होते हैं जिनकी जो किसी चीज को मानते हैं, लेकिन अगर उनके सामने कोई मैनिपुलेटेड इंफॉर्मेशन लाई जाए तो वो अपना व्यू पॉइंट चेंज कर लेते हैं। ये स्विंग वोटर्स होते हैं और भारत में बहुत ज्यादा स्विंग वोटर्स हैं। सोशल मीडिया जो है वो लोगों को, उन्होंने लोगों को वॉइस तो दी है कि भाई आप अपनी आवाज़ रखिए, लेकिन एट द सेम टाइम लोग उस आवाज़ को गलत तरीके से यूज़ करते हैं, मिस इन्फॉर्मेशन फैलाते हैं, लोगों के अंदर हेट स्पीच फैलाते हैं। सोशल मीडिया ने लोगों को बेटर इन्फॉर्म किया है, लेकिन at the same time manipulate भी किया है गलत इन्फॉर्मेशन से, तो ये इसके नेगेटिव इफेक्ट हो जाते हैं। अब बातें करते हैं, देखिए मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन और मेल इन्फॉर्मेशन, तीन तरीके की इंफॉर्मेशन होती हैं। मिस इन्फॉर्मेशन वो होती है कि कोई व्यक्ति मिस इन्फॉर्मेशन यानी कि किसी ने कोई इंफॉर्मेशन शेयर की, कोई पोस्ट शेयर किया सोशल मीडिया पर और उसको नहीं पता था कि ये जो पोस्ट शेयर कर रहा है वो गलत है, वो सूचना जो है वो उसके अंदर फेक है, उसने उसका कोई इंटेंशन नहीं था गलत इंफॉर्मेशन फैलाने का, उससे वो गलती से हो गया, तो वो मिस इन्फॉर्मेशन आते हैं।
एक आता है डिसइंफॉर्मेशन। ये इन, उस इंसान को, उस व्यक्ति को पता था कि मैं जो ये पोस्ट शेयर कर रहा हूं ये गलत है, ये जानते हुए भी वो उस पोस्ट को शेयर करता है। उसका उद्देश्य ही यही होता है कि लोगों के अंदर फेक न्यूज़ फैलाई जाए। फिर आता है हमारे सामने मेल इंफॉर्मेशन। ये सच्ची चीज़ों पर आधारित होती है, लेकिन इससे किसी देश, किसी व्यक्ति, किसी संगठन को डेफिनेटली हानि होगी, इसलिए इसको फैलाया जाता है, इसको बोला जाता है मेल इंफॉर्मेशन। क्लियर। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, आपको ट्रांसपेरेंसी लानी होगी, आपको ऐसे फ्रेमवर्क, ऐसी पॉलिसीज लेके आनी होंगी जो भी यहाँ पर सोशल मीडिया पर हो रहा है उसको सही से रेगुलेट किया जा सके, उसके अंदर ट्रांसपेरेंसी लाई जा सके, जो भी यहाँ पर प्राइवेसी है लोगों की उनको सिक्योर किया जा सके। क्योंकि आपको पता है कि सोशल मीडिया पर लोगों ने अपनी इंफॉर्मेशन दे रखी है, उस इंफॉर्मेशन का पॉलिटिशियन गलत यूज़ ना कर लें, या फिर कोई भी अलग मार्केटिंग जो होते हैं, मार्केटिंग आपने देखा होगा कंपनी, वो उनका गलत यूज़ ना कर लें। अभी फिलहाल पॉलिटिकल की बात हो रही है तो पॉलिटिशियंस के हाथ में वो इन्फॉर्मेशन ना जाए ताकि वो अपने वे से इनका यूज़ कर पाएँ। बाद में उनका मकसद दूसरा हो सकता है, वो शायद उन लोगों को एक बार विश्वास में लेकर पार्ट सत्ता में आ जाएं, लेकिन उनकी इंटेंशन अलग होगी, तो उससे देश को ही नुकसान होने वाला है। मंचों में संरचनात्मक सुधार, देखिए जो आपने देखा होगा कि जो ट्विटर है, फेसबुक है, यहाँ पर ये लोग कहते हैं कि भाई हम तो इंटरमीडिएरी हैं, हम तो एक तरीके से मध्यस्थ मंच हैं, मतलब कि कोई इंसान आकर अपनी बात हमारे ऊपर रख सकता है, कोई दूसरा आके उसको पढ़ सकता है, तो इसमें हमारा क्या रोल है? तो आज वो नहीं रह गया, आप उस इंफॉर्मेशन के अंदर हस्तक्षेप बहुत हो गया, उस कंटेंट में हस्तक्षेप हो गया इन सभी सोशल मीडियाज का, तो आपको जवाबदेही करनी होगी वहां पर। और भारत सरकार ने इसके लिए नए आईटी रूल भी लेकर आए थे, जिसमें कहा गया था कि कोई भी इंफॉर्मेशन आपके ऊपर लाई जाती है और कोई व्यक्ति उसकी आपको शिकायत भी करता है जो गलत है, या फिर जो भी इस इंफॉर्मेशन से रिलेटेड उसने इंफॉर्मेशन दी है, तो उसके बारे में जो ग्रीवियंस ऑफिसर रखा जाएगा एक सोशल मीडिया के द्वारा, चाहे फेसबुक हो चाहे ट्विटर, उनको एक अपना एक शिकायत करता वहां पर रखना होगा, जो शिकायत के द्वारा मतलब कि जो शिकायत करता है उसने जो शिकायत की है, जो ऑफिसर है उस शिकायत को सुनेगा और बहत्तर घंटों के अंदर अंदर उसको रिजोल्व भी करके देगा। ये नए आईटी रूल में बोला भी गया है, क्योंकि आज की डेट में सोशल मीडिया काफी ज्यादा डेमोक्रेसी को प्रभावित कर रहा है। आप अमेरिका के चुनाव देख लीजिए, डोनाल्ड ट्रंप के बात बात करूं तो वहां पर काफी ज्यादा इल्जाम लगे हैं रूस के ऊपर कि उन्होंने वहां पर जो पार्टीज हैं, जो अमेरिका के अंदर जो पार्टीज हैं, जो चुनाव इलेक्शन हुए हैं, उनको मैनिपुलेट करने में बहुत ज्यादा रोल प्ले किया है। तो सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा रोल प्ले कर रहा है नई पार्टीज बनने में, इंफॉर्मेशन फैलाने में। तो ये सोशल मीडिया की जवाबदेही बनती है कि वो वहां पर अपनी चीज़ों को सुधार करे। व्यक्तिगत डेटा का उपयोग पर नियंत्रण, मतलब कि जो पर्सनल डेटा है उसको अगर पॉलिटिशियंस यूज कर रहे हैं तो उसके ऊपर एक नेशनल लॉ लेकर आया जाए कि वो अपने कैंपेन के अंदर किसी भी पर्सनल डेटा को यूज ना कर सकें। सबके लिए समान अवसर लाने चाहिए। आप देखेंगे कि जो हमारे देश के अंदर डेमोक्रेसी है, और डेमोक्रेसी का एक्चुअल में असली मीनिंग क्या होता है कि डिमांड इक्वल अपॉर्चुनिटी, कि सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज है, सब पार्टीज के लिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, वहां पर अपने इक्वल अपॉर्चुनिटीज उन पार्टीज को दी जाए। और ऐसा कैसे होगा? ऐसा तभी होगा कि जब इन सोशल मीडिया के ऊपर कोई स्ट्रिक्ट नॉर्म लाए जाएंगे, कोई रूल्स लाए जाएंगे, कोई रेगुलेशन लाए जाएंगे। क्योंकि हमारे देश में बहुत सारी ऐसी पार्टीज हैं जो यहाँ पर इन चीज़ों को नहीं हैंडल कर पाती हैं, माइनॉरिटी पॉलिटिकल कैंपेन होते हैं, उनको इक्वल, उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जानी चाहिए। साथ ही साथ जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, वो जब अपने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को उनको और ज़्यादा व्यापक रूप से ले जाना होगा, ताकि वो केवल उन पार्टीज को एडवांटेज ना दें जो सत्ता के अंदर है। भाई सब पार्टी जो है इक्वल हो जाती हैं जब आचार संहिता लगती है, कोई भी पार्टी जो वो सत्ता में नहीं रहती है एक आचार संहिता के टाइम में, तो वहां पर कहा जाता है कि यहाँ पर जो भारत का निर्वाचन आयोग है, जो इलेक्शन कमीशन है, उनको भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना होगा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये जो आज का टॉपिक है सोशल मीडिया कैसे भारत की राजनीति को प्रभावित कर रही है, बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ और चैनल को भी। Thank you for watching this video.